असलाम लेकूम स्टूरंग कैसे आप सब किना आप सब ठीक होंगे चला है निकाले अपनी मैट स्टेफ फाइब किना आप समने कल वाला काम कर ली होगा यह वाला ठीक है इत्पे आपने डेट डाली थी यह था हमारा 6 अपरेल का वर्फ अब हम आगे करते हैं सैयंड कोस्टर बी राइट वैल्यो औ अफ डाले कला डिजीट इन साओ इसिंटर में काम किया था हम करेंगे साओ इस्टर में यानि पाकिसान में जिस वैल्यों हम रुपे पैसों करें जिस जिना दबान में यह जिस लैगिशिंग्बियों को पुकारते हैं अच्छिए में नमबर भी लिखेंगे और इसको जहें वर्ट में भी लिखेंगे तो यह हमारा आज का काम है 7th April आपने यहां पर अपनी बुक में भी इसको मेंचन करनी इसकी डेट और आपने अपनी नोड़ बुक में मेंचन करनी है तो नोड़ भुक खोलता है यह देखें आपने काम किया होगा यकीन है अब हम अगले सवाल कराते हैं नेक्ट वाम यह अपने लाजमी लिखना है और डेट भी बी कोस्टें वराइट दा वैल्यू ऑफ दा कलर डिजिट इन साउथ ऐसियल सिस्टम इस कोस्टेंग भी मैंने बिल्कुल पहले वाले कोस्टेंग की तरह लिखा है ठी अगल पहले कोस्टेंग लिखा और वर्ट्स में भी तो इसमें कितने नमबर के बाद कोमा लगेगा तीन दीरों के बाद एक कोमा और फिर हर दो नमबर के बाद एक कोमा लगेगा तो यह बन गया seven lakh इसमें कितने जीरो आएंगे seven lakh में five zero then देखे इसके बादे यह देखे नमबर नदर आ रहा है आपको 90 यानि 19 lakh यह आपका 90 lakh ठीक है आपने इसके लिखे नदर आप one ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh यह हो गया 90 lakh तो इस 90 lakh में कितने जीरो है five zero 90 lakh में कितने जीरे है six zero इसे पहले तीन जीरो का सेक्ट फिर दो जीरो का सेक्ट बनेगा फिर जीरो अपनी 90 यह बना 90 lakh तो आप इसको number words में भी लिखेंगे 90 lakh यहां mistake होगी थी थोड़ी से तो मैंने आगे लिख गया है के स्टुडेंट अपना ख्यार रखेंगा और काम बिल्कुल अपनी नीट और क्रीन अपनी नोट बुक दिखना है और डेट के साथ मैंशन करना है क्याला हफीज टेक क्यार क्या है